Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे KVS TGT science का सिलेबस कवर कर रहे हैं। इससे पहले इसको मैं स्टार्ट करूँ, मैं आपको बता दूँ कि इसके पिछले वीडियो में हमने यहाँ पे अपना तीन टॉपिक कवर कर लिया है और आज हम चौथा टॉपिक यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, उसमें से हमारे सिलेबस में जो है दो टॉपिक दिया गया था, लेकिन उसमें से एक टॉपिक जो है, जो कि था हमारा डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म, वो हमारे सिलेबस में लिखा नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, वहाँ पे क्या बोला है कि हमको एनसीईआरटी करनी है सिक्स टू टेन तक, तो हम एनसीईआरटी का कोई भी चैप्टर छोड़ नहीं सकते हैं, इसलिए मैंने उसको भी करा दिया है। लेकिन वो हमारे मतलब सिलेबस में मेंशन नहीं है स्पेशली, फिर भी मैंने उसको कराया है। तो आप सारा वीडियो अच्छे से देखिए, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आज हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, खाद्य संसाधनों में सुधार। ये हमारे नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी का एकदम लास्ट चैप्टर है और ये हमारे सिलेबस में एकदम नीचे दिया गया है, सेकेंड नंबर पे, नीचे से सेकेंड नंबर पे दिया है, इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज। तो इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे नहीं, आज हम इसके बारे में सीखेंगे। यहाँ से आज हम कुछ नया सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप मुझे बताना कि पढ़ने में और सीखने में क्या अंतर है। बहुत माइन्यूट सा अंतर है, पर आप मुझे बताना ज़रूर। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका नाम क्या है चैप्टर का, खाद्य संसाधनों में सुधार, इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज। अब हमारे फूड रिसोर्स क्या-क्या हो सकते हैं, मतलब हमको भोजन जो है वो कहाँ-कहाँ से मिलते हैं, मतलब हमारे भोजन का स्रोत क्या है, उसको हम कहाँ-कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो उसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, इम्प्रूवमेंट, यानी हम जो भी हमारा रिसोर्स है उसमें हम किस तरह से इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले भोजन से हमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज लवण प्राप्त होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज यहाँ पे हैंड रिटन नोट्स नहीं है, ये बहुत ही इजी चैप्टर है, आप बस ध्यान से सुनते जाइए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको इजीली ये समझ में आ जाएगा। मैंने एनसीईआरटी में ही सारा हाईलाइट कर दिया है अच्छे से, तो आप बस सुनते जाइए। तो देखिए, भोजन से हमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज लवण प्राप्त होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एनसीईआरटी ये बोलती है कि हम इसमें सुधार कैसे कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे दिया है ना कि हम प्राय समाचार पत्रों में पढ़ते हैं कि कृषि उत्पादन पशुपालन को बढ़ाने के प्रयास हो रहे हैं, यह आवश्यक क्यों है, हम वर्तमान उत्पादन स्तर पर ही क्यों नहीं निर्वाह कर सकते हैं। यानी हम जिस तरह से अभी अपना कृषि जो भी है, मुर्गी पालन है, बी कीपिंग है, मतलब उसको जैसे अभी कर रहे हैं उसको इसी तरह से क्यों नहीं कर सकते हैं, उसमें सुधार की क्यों ज़रूरत है, एनसीईआरटी ये क्वेश्चन पूछती है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे फ्रेंड्स, संपोषणीय जीवन यापन के लिए मिश्रित खेती, अंतरा फसलीकरण, संगठित कृषि प्रणालियाँ अपनाई जानी चाहिए। उदाहरण के लिए पशुधन, कुक्कुट पालन, मत्स्य पालन, मधुमक्खी पालन के साथ कृषि इत्यादि। मतलब ये सब जो है हमारे मतलब फूड रिसोर्सेज में इम्प्रूवमेंट के लिए ये हेल्पफुल होगा। तो इसके बारे में हमको पढ़ना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अब प्रश्न यह है कि हम सफल और पशुधन के लिए उत्पादन को कैसे बढ़ाएं। मेन मुद्दा ये है यहाँ पे कि हम इसको कैसे बढ़ा सकते हैं, उसमें कैसे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे हमारा फसल उत्पादन में उन्नति, यानी सबसे पहले अगर हम देखें भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पे हम जो भी है हमारा इकोनॉमी सब कुछ कृषि पे डिपेंड है ज़्यादातर। तो देखिए ऊर्जा की आवश्यकता के लिए अनाज, अब फिर अब फ्रेंड्स यहाँ से देखिएगा अनाज में क्या क्या आता है हमारा, गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, ज्वार। अनाज से हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट। तो इसको आप ध्यान रखना, अनाज में क्या क्या आता है और अनाज से क्या मिलता है। तो फ्रेंड्स अनाज में गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, ज्वार और इससे मिलता है हमको कार्बोहाइड्रेट। अब देखिए दालें, दालें से हमको क्या मिलता है, प्रोटीन मिलता है। और दाल में आता क्या क्या है, चना, मटर, उड़द, मूंग, अरहर, मसूर। तो ये तो आपको पता ही होगा क्योंकि हम अक्सर ये सब दालें खाते ही रहते हैं तो हमको नाम पता ही रहता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तेल, तेल में क्या क्या आता है, सोयाबीन तेल, मूंगफली तेल, तिल तेल, अरंडी का तेल, ये हम सुने ही हैं, सरसों का तेल, ये तो एकदम कॉमन है, अलसी का तेल, सूरजमुखी का तेल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इसमें से मतलब जैसे मान लीजिए आपको चार ऑप्शन दे देंगे, उसमें से बोल देंगे इसमें से कौन सा ऐसा है जिससे हम तेल प्राप्त कर सकते हैं, जो कि हमको मतलब जिससे तेल प्राप्त होता है, इस तरह से पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स देखिए तेल से हमको क्या मिलता है, वसा मिलता है। फिर देखिए यहाँ पे है सब्जियाँ, मसाले तथा फल, इनसे क्या मिलता है हमको, विटामिन, खनिज लवण, कुछ मात्रा में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट भी इनसे मिलते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट हमारा चारा फसलें, चारा फसलें में क्या क्या आता है, बरसीम। अब जैसे जो लोग शहर से होंगे उनको तो पता नहीं मालूम है या नहीं, लेकिन जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं उनको पता होगा कि हमारे खेतों में बरसीम बोया जाता है पशुओं के लिए। तो हमारे चारा फसलों में क्या क्या आता है, बरसीम आता है, जई आता है, सूडान घास आता है। ये फ्रेंड्स इसका उपयोग किस लिए होता है, पशुधन के चारे के रूप में इसका उपयोग होता है। तो आप यहाँ से क्या क्या याद रखेंगे, अनाज से क्या मिलता है, अनाज में क्या क्या आता है, तो अनाज से कार्बोहाइड्रेट, दाल से प्रोटीन मिलता है, तेल से वसा मिलता है, सब्जियां, मसाले और फल से विटामिन तथा खनिज लवण मिलते हैं और कुछ मात्रा में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट मिलते हैं। चारा फसलें में क्या क्या आता है, बरसीम, जई, सूडान घास। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, विभिन्न फसलों के लिए विभिन्न जलवायु संबंधी परिस्थितियों, तापमान, दीप्तिकाल की आवश्यकता होती है। अब यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि फसलें किस पे डिपेंड करती हैं, मतलब फसलें किस तरह से होंगी, उसका उत्पादन किस पे डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स विभिन्न जलवायु मतलब जहाँ पर भी वो खेती की जा रही है उसका जलवायु कैसा है, वहाँ की परिस्थितियाँ कैसी हैं, वहाँ का टेम्परेचर कैसा है, फोटो पीरियड्स यानी जो दीप्तिकाल है वो कैसा है, इन सब पे डिपेंड करता है जो फसल का उत्पादन है वो। अब देखिए दीप्तिकाल होता क्या है, सूर्य प्रकाश के काल से संबंधित होता है क्या, दीप्तिकाल। जैसे हम देखते हैं कभी-कभी क्या होता है, सर्दी के दिन में क्या होता है कि जैसे हमको लगता है दिन छोटा होता है रात बड़ी होती है, तो इसी तरह से दीप्तिकाल होता है, मतलब सूर्य प्रकाश के काल से संबंधित होता है ये। तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पे वर्षा, यहाँ से देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी हमसे पूछा जा सकता है कि वर्षा ऋतु में जो उगाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? खरीफ की फसल। और ये कब से कब तक उगाई जाती है? जून से आरंभ होकर अक्टूबर मास तक होती है। जून से अक्टूबर तक क्या होती है? खरीफ की फसल। फिर देखिए यहाँ पे शीत ऋतु में उगाई जाने वाली जो नवंबर से अप्रैल मास तक होती है, इसको हम क्या बोलते हैं? रबी की फसल। तो फ्रेंड्स जो हमारा खरीफ की फसल है उसका एग्जाम्पल क्या क्या है? धान, सोयाबीन, अरहर, मक्का, मूंग, उड़द, ये सब क्या है? खरीफ की फसलें हैं। और जो शीत ऋतु में उगाई जाती हैं जिसको हम रबी की फसल बोलते हैं वो क्या होती हैं? चना, मटर, गेहूं, सरसों, अलसी, ये सब रबी की फसल हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हमारे आसपास ये सब होता ही रहता है, तो ये हमको पता रहता है। तो देखिए वर्षा ऋतु में क्या होता है? खरीफ की फसल जो कि जून से अक्टूबर तक होती है। शीत ऋतु में क्या होती है? रबी की फसल जो कि नवंबर से अप्रैल मास तक होती है। और फिर जो है खरीफ की फसल में क्या क्या आता है? धान, सोयाबीन, अरहर, मक्का, मूंग, उड़द, ये सब खरीफ की खरीफ की फसलें हैं। और रबी की फसल में क्या क्या आता है? गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी, ये सब। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक लाइन दी हुई है, भारत में सन उन्नीस सौ बावन से सन 2010 तक कृषि भूमि में 25 परसेंट की वृद्धि हुई है। इसको ध्यान रखना ये डेटा, क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि उन्नीस सौ बावन से 2010 तक कृषि भूमि में कितने की वृद्धि हुई है, कितने प्रतिशत की, तो ये 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई। जबकि अन्न की पैदावार में, यानी जो फसल का पैदावार है उसमें चार गुना वृद्धि हुई है। तो दोनों में याद रखना, कृषि भूमि में 25 परसेंट की और अन्न की पैदावार में चार गुना की वृद्धि हुई है। अब देखिए फ्रेंड्स फसल में यह उन्नति कैसे हुई, तो देखिए यहाँ पे कृषि में शामिल प्रणाली हम यहाँ पे देखते हैं, तो ये तीन चरणों में इसको हम बांट सकते हैं। पहला क्या है? बीज का चुनना, मतलब हमारा कोई भी फसल किस तरह का होगा सबसे पहले वो बीज के चुनने पे डिपेंड करता है। यानी अगर हम उन्नत किस्म के बीज लेंगे तो उसका फल भी अच्छा होगा, तो बीज का चुनना हमारा फर्स्ट स्टेप है। दूसरा है कि फसल की देखभाल, मतलब हम बीज चुन लिए तो उसको लगा दिए तो उसकी देखभाल की तो ज़रूरत होगी, तो मतलब बीज का चुनना फर्स्ट स्टेप। दूसरा है फसल की उचित देखभाल। फिर तीसरा है फ्रेंड्स उगी फसल की सुरक्षा तथा कटी हुई फसल को हानि से बचाना। तो जब तक हमारा बोलते हैं कि जब तक ग्रेन जो है वो घर के अंदर ना जाए तब तक उसकी उचित देखभाल की ज़रूरत होगी। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स फसल उत्पादन में सुधार की प्रक्रिया में प्रयुक्त गतिविधियों को निम्न प्रमुख वर्गों में बांटा गया है। तो यहाँ पे क्या क्या स्टेप है? फसल की किस्मों में सुधार, फसल उत्पादन प्रबंधन, फसल सुरक्षा प्रबंधन। आज हमको यहाँ पे मतलब सबसे पहले हम इसको डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे फसल की किस्मों में सुधार हम किस तरह से कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पे फसलों का उत्पादन अच्छा हो यह किस पे निर्भर करता है। तो फ्रेंड्स आप देखना एक एक लाइन को ध्यान से सुनना इजी है, पर इतना भी इजी नहीं कि बस पढ़ो ही ना, मतलब इसको ध्यान से सुनना क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको अभी 20 क्वेश्चन मैं कराऊंगी, फिर आप देखना कैसे कैसे क्वेश्चन इससे बनेंगे। देखिए किस्मों के चयन पर निर्भर करता है, मतलब फस-, फसलों का उत्पादन किस्मों के चयन पर निर्भर करता है कि मतलब हम किस तरह का बीज वहाँ पे चयन कर रहे हैं। अब देखिए किस्मों या प्रभेदों के लिए विभिन्न उपयोगी गुणों, मतलब यहाँ पे क्या-क्या गुण होना चाहिए, मतलब जैसे हम बोल रहे हैं कि किस्मों का चयन करना चाहिए, उन्नत किस्म होना चाहिए, पर उसमें क्या होना चाहिए, उसमें फ्रेंड्स रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो अच्छी खासी होनी चाहिए, उर्वरक के प्रति अनुरूपता होनी चाहिए, उत्पादन की गुणवत्ता तथा उच्च उत्पादन होना चाहिए। इस तरह के जो बीज होते हैं उनका चयन किया जाना चाहिए और उनका फ्रेंड्स उनका चयन प्रजनन द्वारा हम कर सकते हैं। अब देखिए प्रजनन द्वारा कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए एक टर्म होता है संकरण। फसल की किस्मों में ऐच्छिक गुणों को संकरण द्वारा डाला जा सकता है। अब फ्रेंड्स इसका मतलब क्या है कि ऐच्छिक गुणों को संकरण द्वारा। अब देखिए जैसे हम क्या करते हैं, आपने मेंडल का एक प्रयोग पढ़ा होगा, उन्होंने मतलब येलो सीड लिया, ग्रीन सीड लिया, उनका संकरण कराया, फिर वहाँ पे एक थर्ड टाइप का मतलब एक वहाँ पे रिजल्ट आता है। तो फ्रेंड्स यही है संकरण की मतलब मान लीजिए यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, अभी हम उसको नेक्स्ट आगे भी पढ़ेंगे कि मतलब एक कोई अच्छी नस्ल की गाय है और एक मतलब एक जो कोई सा एनिमल है उसमें या फिर प्लांट है उसमें कोई एक अच्छा गुण है, फिर यहाँ पे कोई अलग प्लांट है उसमें कोई और गुण है। जब दोनों का संकरण कराएंगे तो एक थर्ड गुण निकल के आएगा, मतलब जो दोनों का कॉम्बिनेशन होगा। यहाँ पे ये मतलब है कि फसल की किस्मों में अच्छे गुणों को संकरण द्वारा डाला जा सकता है, यानी उसमें हम मेटिंग करवा के यहाँ पे कुछ नया गुण ला सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स संकरण विधि में विभिन्न आनुवंशिक गुणों वाले पौधों में संकरण करवाते हैं। अब इसका क्या मतलब कि संकरण विधि में विभिन्न आनुवंशिक गुणों वाले, तो देखिए आपको ये इतना टर्म समझने के लिए ये, ये हिंदी में थोड़ा कठिन लग सकता है, लेकिन अभी आपको इंग्लिश वाला थोड़ा और इजी लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या देखें, हाइब्रिडाइजेशन यानी संकरण। तो संकरण किसके किसके बीच में होता है, यहाँ पे क्रॉस होता है जेनेटिकली डिसिमिलर, यानी जो जेनेटिकली डिसिमिलर है यानी अलग प्लांट हैं, डिफरेंट प्लांट है, उनके बीच में जब हम क्रॉस करवाते हैं तो वो हाइब्रिडाइजेशन। अब देखिए फ्रेंड जेनेटिकली डिसिमिलर का क्या मतलब है कि वो अलग-अलग होंगे, उनमें अलग-अलग गुण पाया जाएगा, मतलब उन, उनकी क्वालिटी अलग-अलग होगी, और इन दोनों में हाइब्रिडाइजेशन हम यहाँ पे करवाएंगे, कोई मतलब अच्छा गुण, दोनों का कॉम्बिनेशन गुण कोई एक थर्ड गुण लाने के लिए, मतलब थर्ड क्वालिटी लाने के लिए। अब देखिए इंटर वेराइटल एक होता है हमारा हाइब्रिडाइजेशन, एक होता है इंटर स्पेसिफिक, एक होता है इंटर जेनेरिक। इंटर वेराइटल का क्या मतलब होता है? बिटवीन डिफरेंट वेराइटी, यानी जब हम डिफरेंट वैरायटी के बीच में हाइब्रिडाइजेशन करवाते हैं उसको हम इंटर वेराइटल बोलते हैं। और जब हम इंटर स्पेसिफिक में between two different species of same genus, इसको ध्यान देना, different species of same genus, मतलब जीनस तो उसका सेम है, जीनस सेम है, लेकिन ये स्पीसीज जो है ये दोनों डिफरेंट है। तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा इंटर स्पेसिफिक, यहाँ पे स्पेसिफिक है ना, तो different species of same genus. अब देखिए इंटर जेनेरिक, इंटर जेनेरिक में क्या हो जाएगा? Between different genera, between different genera, inter generic में बिटवीन डिफरेंट जेनरा। तो फ्रेंड्स इंटर वेराइटल में डिफरेंट वेराइटी, इंटर स्पेसिफिक में different species of same genus और इंटर जेनेरिक में बिटवीन डिफरेंट जेनरा। तो ये टर्म आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स आप इसको पढ़िए, यह है ना संकरण अंतरा किस्मी, यानी विभिन्न किस्मों में, अंतरा स्पीसीज एक ही जीनस की दो विभिन्न स्पीसीजों में, अंतरावंशी विभिन्न जेनरा में। मैंने आपको इंग्लिश में यही बताया है, यही इतना बताया है आपको। अब देखिए फ्रेंड्स फसल सुधार की दूसरी विधि है अच्छे गुणों वाले जीन का डालना। एक हमने क्या पढ़ा, संकरण द्वारा, और दूसरा क्या हो सकता है, जीन का डालना, मतलब अच्छी गुणों वाले जीन को डाल देते हैं उसमें हम। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं कृषि प्रणाली जो है और फसल उत्पादन मौसम, मिट्टी की गुणवत्ता, पानी की उपलब्धता पर निर्भर करता है। यानी अभी हम जो पढ़ रहे हैं कृषि प्रणाली, उसमें वो किस पे डिपेंड करता है, तो फ्रेंड्स वो मतलब कृषि प्रणाली और फसल उत्पादन मौसम पे, मिट्टी की गुणवत्ता पे, पानी की उपलब्धता पर निर्भर करता है। फ्रेंड्स आपसे ऐसे पूछा जाएगा, वहाँ पे मतलब ऑप्शन चेंज कर करके देंगे, तो आपको ये लाइन टू लाइन इसलिए याद होना चाहिए ताकि आप वहाँ पे स्टेटमेंट को कौन सा रॉन्ग है कौन सा राइट है ये चूज कर सकें। तो देखिए कृषि प्रणाली और फसल उत्पादन मौसम पे निर्भर करता है, मिट्टी की गुणवत्ता पर निर्भर करता है, पानी की उपलब्धता पर, मतलब वहाँ पे पानी की मात्रा क्या है। अगर जैसे सोचिए कोई ऐसा एरिया हो जहाँ पे पानी की कमी हो, क्या वहाँ पे फसल उत्पादन अच्छे से होगा? नहीं हो पाएगा। मतलब कुछ फसल ऐसे होंगे जिनको कम पानी की ज़रूरत होगी तो वो तो हो जाएगा, लेकिन जिसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी तो वो तो नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स वही बोल रहा है, मतलब मान लीजिए हम कोई फसल लगाए हैं, बारिश आ गई खूब तेज़ी से, आंधी चलने लगी, फिर फसल बेकार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मौसम कैसा है, मिट्टी कैसी है, पानी का, पानी की मात्रा क्या है, ये इन सब पे निर्भर करता है ये।
अब देखिए यहाँ पे किस्मों में सुधार, मतलब जो भी हम बीज लेंगे उसका जो किस्म होगा उसमें सुधार के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। तो यहाँ पे सबसे पहले है उच्च उत्पादन, मतलब जो भी सीड का हम चयन करें वो फ्रेंड्स हमको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी दे सके, ज़्यादा से ज़्यादा उत्पाद कर सके वो। तो देखिए उच्च उत्पादन का क्या मतलब होता है, प्रति एकड़ फसल की उत्पादकता बढ़ाना, मतलब प्रति एकड़ में जो भी हम फसल लगा रहे हैं उससे उत्पादकता बढ़ाई जा सके। देखिए उन्नत किस्में, सेकंड क्या है, उन्नत किस्में यानी फसल उत्पाद की गुणवत्ता प्रत्येक फसल से भिन्न होती है। दाल में प्रोटीन होती है, तिलहन में तेल की गुणवत्ता होती है। फल और सब्जियों का संरक्षण भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उसमें क्या होता है, अभी हमने पढ़ा खनिज लवण मिनरल ये सब होते हैं। तो फ्रेंड्स सभी फसलों की गुणवत्ता जो है वो भिन्न भिन्न होती है, तो ये हमने देखा यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स थर्ड है यहाँ पे हमारा जैविक तथा अजैविक प्रतिरोधकता। अब देखिए यहाँ पे मतलब जो भी हम सीड का चयन करें वो जैविक जो है, जैविक में क्या क्या आता है हमारा, जो कि सजीव है, अजैविक में निर्जीव आते हैं, तो उन सबसे लड़ने की क्षमता हो उसमें, इस तरह का हम, इस तरह से हमको किस्म का चयन करना है। अब देखिए जैविक, जैविक में क्या क्या आता है, रोग, कीट, निमेटोड, मतलब इन सबसे लड़ सके वो। देखिए लिखा है ना प्रतिरोधकता, मतलब उससे वो लड़ सके उसके अगेंस्ट। और अजैविक में क्या क्या आता है, सूखा, क्षारता, जलाक्रांति, गर्मी, ठंड, पाला, ये सब परिस्थितियों के कारण फसल उत्पादन कम हो सकता है। इन परिस्थितियों को सहन कर सकने वाली किस्में फसल उत्पाद, फसल उत्पादन में सुधार कर सकती हैं। मतलब फ्रेंड्स अगर ये सब, मतलब ये सब कुछ होगा, अगर वो उन्नत किस्म की बीज नहीं होगी तो क्या होगा, फिर वो डेड हो जाएगा, मतलब फसल हमारा नुकसान हो सकता है। लेकिन अगर वो उन्नत किस्म की बीज है तो फसल भी उन्नत ही होगी, वो सभी मतलब जो भी ये परिस्थितियां हैं अगेंस्ट, इससे वो लड़ सकती है। फिर फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा परिपक्वन काल में परिवर्तन। परिपक्वन काल में परिवर्तन का क्या मतलब होता है फ्रेंड्स, जब से हम फसल को उगाने से लेकर कटाई तक कम से कम समय लगना आर्थिक दृष्टि से अच्छा है। मतलब जो भी हम फसल लगा रहे हैं अगर हम उसको कम से कम समय में उगा लेंगे तो ये आर्थिक दृष्टि से अच्छा है। इससे हम क्या कर सकते हैं, मतलब एक समय में ज़्यादा फसल उगा सकते हैं। मतलब एक अगर मतलब मान लीजिए जैसे गन्ना होता है, क्या होता है इसमें मतलब एक साल का समय लग जाता है, लेकिन अगर कुछ ऐसा कर दिया जाए कि उसका समय एक साल के बजाय छः महीने लगने लगे तो फ्रेंड्स उस जो छः महीने बचेगा उसमें हम कोई और सा फल फसल लगा सकते हैं उसमें। तो वही बोल रहा है अगर मतलब उसके काल में मतलब उसके समय में कमी हो जाए तो यह आर्थिक दृष्टि से अच्छा है, क्योंकि हम एक साल में दो दो फसल उगा सकते हैं, तो ये तो आर्थिक दृष्टि से अच्छा ही हुआ ना। तो इससे किसान प्रतिवर्ष अपने खेतों में कई फसलें उगा सकते हैं। कम समय होने के कारण फसल उत्पादन में धन, धन भी कम खर्च होगा। मतलब जैसे ज़्यादा समय तक लगाएंगे तो उसको सिंचाई की, खाद वगैरह की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, तो वही बोल रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा व्यापक अनुकूलता।
व्यापक अनुकूलता क्या है फ्रेंड्स? मान लीजिए जैसे आप का कोई जो भी एरिया है, आप कोई सीड लाते हैं वो उसी एरिया के लिए टॉलरेट कर सकता है, तो वो अच्छा नहीं माना जाएगा। लेकिन हमको एक ऐसे सीड का चयन करता है जो कि मतलब अलग-अलग जगहों पे, चाहे वो जगह कैसी भी हो, हर जगह एक अच्छी प्रोडक्टिविटी दे सके, तो उसी को हम बोलते हैं व्यापक अनुकूलता। यानी व्यापक अनुकूलता वाली किस्मों का विकास करना विभिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों में फसल उत्पादन को अस्थायी करने में सहायक होगा। तो ये आपको समझ आ गया होगा। देखिए, व्यापक अनुकूलता एक ही किस्म को विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न जलवायु में उगाया जा सकता है। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण। ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण, ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे जो चारे वाली फसल, जैसे मान लीजिए, देखिए यहाँ पे जो चारे वाली फसल होती हैं, अगर उसमें ज़्यादातर शाखाएं नहीं हैं, यानी जो हमारे पशु, जो हमारे पशु लोग खाते हैं, जो हमारे गाय भैंस जो खाते हैं, चारा वाली जो फसलें होती हैं, अगर उसमें वो सघन नहीं होगा, उसमें शाखाएं नहीं होती, फिर तो वो बेकार है। और जो हमारे अनाज होते हैं, जैसे धान, गेहूं, ये सब हो गया, अगर वो सोचो अगर वो खूब लंबा लंबा हो जाए फिर क्या होगा, फिर ये भी तो नहीं सही है। तो वही बोला कि चारे वाली फसलों के लिए लंबी तथा सघन शाखाएं ऐच्छिक गुण हैं, और अनाज के लिए पौधे बौने, मतलब बौने पौधे जो हैं वो उपयुक्त माने जाते हैं, ताकि इन फसलों को उगाने के लिए कम पोषकों की आवश्यकता हो। अगर कोई मतलब भले ही वो पौधा है, लेकिन अगर वो लंबा होगा तो उसको ज़्यादा मिनरल की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो वही बोला फ्रेंड्स, इस प्रकार सस्य विज्ञान वाली किस्में अधिक उत्पादन प्राप्त करने में सहायक होती हैं। तो अगर आपसे बोले ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण क्या है, मतलब जिस प्लांट को जैसे होना चाहिए वो ऐसे ही हो, मतलब अगर चारे वाला हो तो वो लंबा हो, सघन हो, लेकिन अगर वो अनाज है तो वो छोटा हो और मतलब बौने पौधे हों, तो वो होता हमारा ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा फसल उत्पादन प्रबंधन। अब यहाँ पे हम फसल उत्पादन प्रबंधन में क्या क्या कर सकते हैं। देखिए, किसान की लागत लागत क्षमता फसल तंत्र तथा उत्पादन प्रणालियों का निर्धारण करती है। यानी अगर मान लीजिए आप अपने खेत में कोई भी सीड लगा रहे हैं तो आप उसमें कितनी लागत लगा रहे हैं, मतलब उसको पानी अच्छे से दे रहे हैं, खाद अच्छे से दे रहे हैं, उसमें मतलब जो भी कर रहे हैं सब अच्छे से उसका देखभाल कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, किसान की लागत क्षमता जो है वो जितना ज़्यादा उसमें खर्च करेगा, जितना इन्वेस्टमेंट करेगा, उतनी अच्छी उसकी फसल होगी। तो किसान की लागत क्षमता फसल तंत्र तथा उत्पादन प्रणालियों का निर्धारण करती है। इसलिए उत्पादन प्रणालियाँ भी विभिन्न स्तर की हो सकती हैं। एक तो होता है बिना लागत की, मतलब आप कुछ भी खर्च ना करो फिर भी उत्पादन हो। एक होता है अल्प लागत उत्पादन, मतलब आप थोड़ा सा लगाओ और थोड़ा सा मिले। और अधिक लागत, अधिक लागत में क्या होगा फ्रेंड्स, आप खूब ज़्यादा पैसे लगाओ फिर भी आपको उतना जो है मतलब प्रोडक्टिविटी उतनी ना प्राप्त हो। तो फ्रेंड्स कम लागत मतलब बिना लागत, बिना लागत में क्या होगा, आप एक भी पैसे नहीं लगा रहे हो फिर भी आपको प्रोडक्टिविटी मिल रही है। अल्प लागत में थोड़े पैसे लगा रहे हो फिर प्रोडक्टिविटी मिल रही, और अधिक लागत में फ्रेंड्स आपको खूब ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो फिर आपको प्रोडक्टिविटी मिल रही है। तो यही है इसका मतलब। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे पोषक प्रबंधन में क्या क्या है हमारा। पोषकों में से कुछ की अधिक मात्रा चाहिए, इन्हें हम क्या बोलते हैं, बृहद पोषक। अभी ये जो देख रहे हो ना, इसको मैं वहां से बताती हूँ। चलिए देख लीजिए यहाँ पे हवा से हमको क्या क्या मिलता है, कार्बन तथा ऑक्सीजन। पानी से क्या मिलता है, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन। शेष अन्य पदार्थ मिट्टी से प्राप्त होते हैं। तो फ्रेंड्स मिट्टी से जो प्राप्त होते हैं, यहाँ पर देखिए उसमें से कुछ की अधिक मात्रा चाहिए, मतलब मिट्टी से हमको पोषक पदार्थ मिलते हैं तो उसमें से कुछ जो होते हैं उनकी उन मतलब उनकी मात्रा को हमको पौधों को अधिक से अधिक देना है, मतलब ज़्यादा मात्रा में जरूरत होती है, तो उनको क्या बोलते हैं, बृहद पोषक यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट। क्या बोलते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट। शेष पोषक की आवश्यकता कम मात्रा में होती है, मतलब उसमें से कुछ ऐसे भी होते हैं जिसकी मात्रा मतलब जिसकी ज़रूरत कम मात्रा में होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, सूक्ष्म पोषक यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट। माइक्रो माइक्रो, अभी मैं इसको आपसे आपको ट्रिक से याद कराती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हवा, पानी, मृदा से प्राप्त होने वाले पोषक। तो देखिए हवा से क्या मिलता है, कार्बन और ऑक्सीजन। पानी से क्या मिलता है, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन। भूलना नहीं है, हवा से कार्बन और ऑक्सीजन, पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ये मत सोचना ऑक्सीजन हमेशा हवा से ही मिलता है, पानी से भी ऑक्सीजन मिलता है। आप इसको याद कर लीजिए, अगर बाई चांस एग्जामिनर पूछ लेगा तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो पानी से भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्राप्त होता है। हवा से कार्बन ऑक्सीजन, पानी से हाइड्रोजन ऑक्सीजन। अब देखिए फ्रेंड्स मृदा से मिलता है हमको पोषक तत्व, लेकिन यहाँ पे एक हो सकता है बृहद पोषक, एक हो सकता है सूक्ष्म पोषक। अब देखिए इसको मैं आपको बताती हूँ, कहाँ लिखूँ फ्रेंड्स। चलिए देखिए, एक होता है हमारा माइक्रो, माइक्रो न्यूट्रिएंट। क्या होता है हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट। अब फ्रेंड्स हमारा जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है और एक होता है हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट। क्या है हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट।
अब देखिए माइक्रो में क्या क्या आता है, चोन पीएसके का मग, चोन पीएसके का मग। फ्रेंड्स इसको आप अपनी नोट्स में नोट कर लेना क्योंकि अभी ये यहाँ से हट जाएगा। मैं आपको अपने टेलीग्राम पे इसको लिख के अच्छे से इसका ट्रिक शेयर कर दूंगी, आप वहाँ से इसको पढ़ लेना। वैसे मैं पीडीएफ वहाँ पे शेयर कर देती हूँ, लेकिन मैं इसको अलग से कर दूंगी क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको नोट नहीं किया, इसका जो ट्रिक है। तो देखिए माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या है, चोन पीएसके कामग। अब देखिए यहाँ से आप देखिए यहाँ पे मतलब सारा नहीं दिया है, लेकिन आप देखिए N for nitrogen, P for phosphorus, K for potassium, S for sulphur, का for calcium, M G for magnesium. लेकिन आप इसको भी याद कर लीजिए, C for carbon, S for hydrogen, O for oxygen, यानी carbon, hydrogen, oxygen, N for nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium, magnesium. ये सब क्या है फ्रेंड्स, ये है माइक्रो न्यूट्रिएंट। और देखिए माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या है हमारा, माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या है, माइक्रो, माइक्रो मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, छोटा, यानी जिसकी जरूरत हमको कम मात्रा में हो, माइक्रो छोटा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, फी कु नी मु बी कल मन जन, फी कु नी मु बी कल मन जन। अब आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, अब देखिए आयरन है, ये हो गया आयरन, मैग्नीज है, ये हो गया मैग्नीज, बोरॉन है, ये हो गया बोरॉन, जिंक है, ये हो गया जिंक, कॉपर है, ये हो गया कॉपर, मोलिब्डेनम है, ये हो गया मोलिब्डेनम, क्लोरीन है, ये हो गया क्लोरीन। और फ्रेंड्स यहाँ पे नियॉन नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पे नियॉन भी होता है। तो इस वाले ट्रिक से हमारा चलो एक नियॉन नहीं यहाँ पे लिखा है, लेकिन फिर भी आप याद रख सकते हैं कि नियॉन भी माइक्रो न्यूट्रिएंट है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, फी कु नी मो बी कल मन जन, ये क्या है, माइक्रो न्यूट्रिएंट है। फी कु नी मो बी कल मन जन, फी कु नी मो बी कल मन जन, इस तरह से आप याद कर लेना। तो फ्रेंड्स हमने बृहद पोषक में क्या देखा, चोन पी एस के सी का मग, चोन पी एस के सी का मग। सी आप मत याद रखिए एस आई सिलिकॉन को, वो तो खैर माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट होता है, पर कोई जरूरत नहीं। ये हो गया हमारा बृहत यानी माइक्रो न्यूट्रिएंट। और यहाँ पे हमने क्या देखा, फी कु नी बी कल मंजन, ये हो गया हमारा आठ जो है वो माइक्रोन्यूट्रिएंट। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए हमारी एनसीईआरटी यहाँ पे एक क्वेश्चन भी पूछती है, बृहद पोषक क्या है, इन्हें बृहद पोषक क्यों कहते हैं। तो आप यहाँ पे इजीली अब इसका आंसर कर सकते हैं। तो चलिए देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं हम। देखिए यहाँ पे खाद के बारे में दिया है, खाद। तो देखिए फ्रेंड्स खाद में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है। ध्यान देना ये सब इंपॉर्टेंट लाइन है, जितना भी मैंने हाईलाइट किया है सारा इंपॉर्टेंट है, आपको सारा ही अच्छे से पढ़ना है। खाद में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है, मिट्टी को अल्प मात्रा में पोषक प्रदान करते हैं, यानी जो खाद होता है वो मिट्टी को थोड़ी मात्रा में पोषक प्रदान करता है। याद रखना वो यहाँ पे दे देंगे कि बहुत अधिक मात्रा में पोषक प्रदान करते हैं, तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि खाद जो है वो मिट्टी को अल्प मात्रा में यानी कम मात्रा में पोषक, पोषक जो है वो उसको प्रदान करता है। देखिए खाद को जंतुओं के अपशिष्ट तथा पौधों के कचरे के अपघटन से तैयार किया जाता है। इसको याद रख लेना आप, खाद को जंतुओं के अपशिष्ट, पौधों के कचरे के अपघटन से तैयार किया जाता है। और खाद क्या करती है फ्रेंड्स, मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है। याद दिन याद रखना, खाद मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है। खाद में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा मिट्टी की संरचना में सुधार करती है। सारा पॉइंट ध्यान से देखिए, खाद में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा मिट्टी की संरचना में सुधार करती है। इसके कारण रेतीली मिट्टी में पानी को रखने की क्षमता बढ़ जाती है। और यहाँ देखिए, चिकनी मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होने के कारण चिकनी मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा पानी को निकालने में सहायता करती है, जिससे पानी एकत्रित नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये दोनों स्टेटमेंट अच्छे से याद रखना कि खाद में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा मिट्टी की संरचना में सुधार तो करती ही है, लेकिन रेतीली मिट्टी में पानी को रखने की क्षमता बढ़ जाती है। तो ये तो आपको पता ही है कि रेतीली मिट्टी पानी को स्टोर करके, यानी उसको क्या बोलते हैं कि रेतीली मिट्टी उसको धारण कर सकती है, उसको स्टोर कर सकती है। लेकिन चिक-, चिकनी मिट्टी में क्या होता है, पानी एकत्रित नहीं होता, वो बह जाता है। आप ये मान लीजिए कोई चीज़ चिकना है तो उसमें हम कुछ डालेंगे वो फिसल जाएगा, यानी वहाँ पे वो रुकेगा नहीं। तो इसी तरह से पानी भी वहाँ पे एकत्रित नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये सब स्टेटमेंट आप याद रखना। अब देखिए खाद के बनाने में हम जैविक कचरे का उपयोग करते हैं, इससे उर्वरकों के अत्यधिक अत्यधिक उपयोग की आवश्यकता नहीं होती है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम खाद के बारे में पढ़ रहे थे, तो एक होता है हमारा कंपोस्ट तथा वर्मी कंपोस्ट। अब देखिए कंपोस्टीकरण की प्रक्रिया जो है उसमें कृषि अपशिष्ट पदार्थ जैसे पशुधन का मलमूत्र, जैसे गोबर हो गया, सब्जी के छिलके हो गए, कचरा हो गया, जानवरों द्वारा परित्यज्य चारे हो गए, घरेलू कचरे हो गए, सीवेज कचरे हो गए, फेंके हुए खरपतवार हो गए, इनको हम क्या करते हैं, गड्ढों में विगलित कर देते हैं। कंपोस्ट में कार्बनिक पदार्थ तथा पोषक बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। ध्यान देना, कंपोस्ट में कार्बनिक पदार्थ पोषक बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। और कंपोस्ट को मतलब कंपोस्टिंग की प्रक्रिया किसके द्वारा की जाती है? तो फ्रेंड्स ये की जाती है केचुओं के द्वारा, इसको आप ध्यान रखना। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा हरी खाद। तो फ्रेंड्स हरी खाद क्या है? फसल उगाने से पहले खेतों में कुछ पौधे जिसे पटसन, मूंग, ग्वार आदि उगा देते हैं, तत्पश्चात उन पर हल चलाकर मिट्टी को जोत दिया जाता है। अब क्या होता है फ्रेंड्स, कभी-कभी आपने हो सकता है देखा भी हो या नहीं भी देखा हो, मतलब कोई भी फसल अगर हमको उगानी है तो उससे पहले क्या करते हैं, उसमें मतलब कुछ पौधे लगा देते हैं खेत में। और कौन से पौधे लगाते हैं ये इंपॉर्टेंट है। उसमें हम पटसन लगा सकते हैं, मूंग का पौधा लगा सकते हैं, ग्वार लगा सकते हैं। तो इस तरह से इसको हम लगा सकते हैं। और फिर जब ये थोड़ा सा बड़ा बड़ा सा हो जाए, मतलब ज़्यादा नहीं, एक पौधे की तरह, उसके बाद क्या करते हैं, उस पर हल चला देते हैं, ट्रैक्टर चला देते हैं, जिससे उसको मतलब खेत की मिट्टी में मिला देते हैं। तो ये होता हमारा, ये फ्रेंड्स हमारे हरी खाद की तरह काम करता है, इसी को हम हरी खाद बोलते हैं। अब देखिए ये पौधे हरी खाद में परिवर्तित हो जाते हैं। ये मिट्टी को क्या-क्या देते हैं फ्रेंड्स, इनसे मिट्टी को नाइट्रोजन और फास्फोरस मिलता है। ध्यान देना, क्या मिलता है? Nitrogen phosphorus, N P, nitrogen phosphorus, N P मिलता है। इस तरह से याद कर लेना, एन पी। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है उर्वरक। तो अब तक हमने क्या पढ़ा? खाद। अब क्या पढ़े हैं? उर्वरक। तो फ्रेंड्स उर्वरक क्या होते हैं? उर्वरक को व्यावसायिक यानी कमर्शियल तरीके से तैयार किया जाता है। तो आप क्या ध्यान रखेंगे, उर्वरक को व्यावसायिक तरीके से तैयार किया जाता है। उर्वरक में क्या-क्या होता है? एन पी के। आपने देखा भी होगा जब हमारे खेत में, अ, मतलब खेत में डालने के लिए एक बोरी आती है उर्वरक यानी फर्टिलाइजर की, तो इसमें एन पी के लिखा भी होता है, एन पी के यानी नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम होता है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि उर्वरक में क्या नहीं होता है, तो आप इसको बस याद किए रहना, क्या होता है क्या नहीं होता वो तो मिल ही जाएगा। इनके उपयोग से अच्छी कायिक वृद्धि होती है, पत्तियां, शाखाएं, फूल, इन सब में, और ये पौधों मतलब इनकी वजह से पौधे स्वस्थ भी रहते हैं। अधिक उत्पादन के लिए उर्वरक का भी उपयोग होता है, परंतु ये आर्थिक दृष्टि से महंगे पड़ते हैं। ध्यान देना फ्रेंड्स, उर्वरक जो है ये आर्थिक दृष्टि से महंगे पड़ते हैं।
अब देखिए यहाँ पे कार्बनिक खेती, कार्बनिक खेती क्या है फ्रेंड्स, ये ध्यान देना हमारा, आप जाके सिलेबस देखिए, वहाँ पे लास्ट में लिखा है ऑर्गेनिक फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग करके दिया है। तो यहाँ पे देखिए अब ऑर्गेनिक फार्मिंग यानी जो कार्बनिक खेती है उसमें यहाँ पे हम क्या क्या पढ़ते हैं। तो देखिए कार्बनिक खेती जो होती है, खेती करने की वह पद्धति है जिसमें रासायनिक उर्वरक, पीड़कनाशी, शाकनाशी का उपयोग बहुत कम या फिर बिल्कुल नहीं होता है। ध्यान देना, एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा, वो आपको बोलेगा पीड़कनाशी शाकनाशी की उपयोग होती है ऐसा कुछ। तो देखो आप हो सकता है मतलब इसको आप अचानक से पढ़ोगे और क्या पढ़ लोगे, कार्बनिक खेती, खेती करने की वह पद्धति है जिसमें रासायनिक उर्वरक, पीड़क, पीड़कनाशी, शाकनाशी का उपयोग होता है, ऐसा करके पढ़ सकते हो। लेकिन मैं आपको ध्यान दिला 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 रही हूँ कि इसका प्रयोग बहुत कम या फिर बिल्कुल नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इसको आप याद रखना, कार्बनिक खेती में, क्योंकि ये कार्बनिक खेती है ना, तो इसमें पीड़कनाशी शाकनाशी का क्या काम है, हम क्यों मिलाएंगे उसको। तो ध्यान देना, कार्बनिक खेती में हम पीड़कनाशी, शाक भाजी, इन, शाकनाशी इनका उपयोग नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और फ्रेंड्स इस पद्धति में अधिकाधिक कार्बनिक खाद, कृषि अपशिष्ट जैसे पुआल तथा पशुधन जो हो गया, इसका पुनर्चक्रण करते हैं। जैविक कारक जैसे कि नील हरी शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको हम बोलते हैं, इसका संवर्धन किया जाता है। जैविक उर्वरक बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अब देखिए नीम की पत्तियों तथा हल्दी का विशेष रूप से जैव कीटनाशकों के रूप में खाद्य संग्रहण में प्रयोग किया जाता है। अब देखिए इसका क्या मतलब है, आप अपने घरों में देखते हो, होंगे कि जब भी हमारा अनाज उगता है, मान लीजिए जब भी हमारा धान धान उगता है, उससे चावल निकाला जाता है, फिर उसको क्या करते हैं, बोरी में भर के या किसी चीज़ में भर के रखते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे गांव में जो हमारी मम्मी वगैरह होती हैं या जो भी हमारे गांव के मतलब हमारे घर के लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, नीम की पत्ती लाते हैं, फिर उसमें मिला देते हैं, उसके बाद उसको भर देते हैं जिस भी जिस भी चीज़ में भरना होता है। तो फ्रेंड्स उसको क्यों करते हैं, क्योंकि जो नीम की पत्ती होती है वो जैव कीटनाशक के रूप में उपयोग की जाती है, वो जैव कीटनाशक का काम करती है, इसीलिए जो है वो लोग उसका मतलब ऐसा करते हैं, चावल के साथ में नीम की पत्ती मिला के रखते हैं। तो यही मतलब है यहाँ पे इसका। और देखिए फ्रेंड्स कुशल फसलीकरण पद्धति के लिए यहाँ पे कुछ तरीका दिया गया है, जैसे मिश्रित खेती हो गया, अंतर फसलीकरण हो गया और फसल चक्र हो गया। तो ये सब फ्रेंड्स इससे क्या होता है, ये फसल तंत्र कीट, पीड़क तथा खरपतवार को नियंत्रित करते हैं और पोषक तत्व भी प्रदान करते हैं। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि इसके इससे मतलब क्या होता है, तो इससे फ्रेंड्स फसल तंत्र जो है, पीड़क जो है, खरपतवार को ये नियंत्रित करते हैं। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा सिंचाई।
अभी इन सब खेती के बारे में हम पढ़ेंगे जो ऊपर अभी पढ़े हैं। देखिए सिंचाई में भारत में अधिकांश खेती जो है वो वर्षा पर आधारित होती है। तो फ्रेंड्स अगर मान लीजिए वर्षा नहीं होगी तो इससे हमारे जो फसल हैं उन पे बहुत सारे इफेक्ट पड़ेंगे। तो अब देखिए भारत में अनेक पानी के स्रोत हैं। भारत में क्या है, विभिन्न विभिन्न स्रोत हैं पानी के, जहाँ से हमको पानी मतलब मिल सकता है। तो उसमें से सबसे पहला फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा कुआं। कुएं के अलावा क्या हमारी नहरें हैं, नदियां हैं, तालाब हैं, ये सब हैं। तो कुएं में सबसे पहले हम यहाँ पे कुआं देखते हैं। कुएं फ्रेंड्स दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं हमारे खुदे हुए कुएं तथा नलकूप। खुदे हुए कुएं द्वारा भूमिगत जल स्तरों में स्थित पानी को एकत्रित किया जाता है। ध्यान देना फ्रेंड्स, यहाँ पे पानी को एकत्रित किया जाता है। और नलकूप में क्या होता है, नलकूप में पानी गहरे जल स्तरों से निकाला जाता है। तो दोनों में समझ में आया। एक में होता है खुदा हुआ कुआं, जिसमें हम क्या करते हैं, स्थित पानी को एकत्रित करते हैं, और नलकूप से क्या करते हैं, पानी जो गहराई में होता है उसको हम निकालते हैं वहां से। तो इन कुओं से सिंचाई के लिए पानी को पंप द्वारा निकाला जाता है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा नहरें। नहरें क्या है, यह सिंचाई का बहुत ही विस्तृत व्यापक तंत्र है। इस, इस इनमें पानी एक या अधिक जलाशयों या नदियों से आता है। तो फ्रेंड्स नहरों में कहाँ कहाँ का पानी आता है, जलाशयों का भी पानी आता है, नदियों का भी पानी आता है। तो ये सब याद, ये सब आप याद रखना। मुख्य नहर से शाखाएं निकलती हैं जो कि विभाजित होकर खेतों में सिंचाई करती हैं। अब देखिए नेक्स्ट हमारा नदी जल उठाव प्रणाली। ये क्या होता है फ्रेंड्स, नदी जल उठाव प्रणाली। तो देखिए यहाँ पर जिन क्षेत्रों में जलाशयों से फ्रेंड्स कम पानी मिलने के कारण नहरों नहरों का बहाव अनियमित तथा अपर्याप्त होता है, वहाँ जल उठाव प्रणाली अधिक उपयोगी रहती है। नदियों के किनारे स्थित खेतों में सिंचाई करने के लिए नदियों से सीधे ही पानी निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स ऐसे जलाशय जहाँ से कम पानी मिलने के कारण नहरों नहरों का बहाव अनियमित होता है और अपर्याप्त होता है, वहाँ पे ये सिस्टम यूज किया जाता है। देखिए नेक्स्ट हमारा तालाब। तालाब क्या है फ्रेंड्स, छोटे छोटे जलाशय जो छोटे क्षेत्रों में बहे हुए पानी का संग्रह करते हैं। तालाब तो हम अपने घर के आसपास भी देखते ही हैं, मतलब हमारे गांव में ऐसे मतलब थोड़ी दूरी पे हो सकता है तालाब। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा फसल पैटर्न। तो अभी मैंने आपको बताया था ऑर्गेनिक फार्मिंग, अभी हमने देखा था ना मिश्रित खेती ये सब। तो देखिए यहाँ पे मिश्रित फसल मतलब यहाँ पे क्या क्या होता है। तो देखिए फसल पैटर्न में क्या होता है, अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए फसल उगाने की विभिन्न विधियां होती हैं जिनको हम फसल पैटर्न नाम देते हैं। तो देखिए सबसे पहले मिश्रित खेती। फ्रेंड्स मिश्रित खेती या मिश्रित फसल क्या है, जब हम दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ ही एक खेत में उगाते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ ही एक ही खेत में उगाते हैं। मतलब ऐसा नहीं एक साथ लेकिन अलग अलग खेत में, एक ही साथ एक ही खेत में उगाते हैं। तो फ्रेंड्स उसमें क्या क्या हो सकता है, ये देखिए इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम्पल। तो ये गेहूं और चना, मतलब हम गेहूं चना इन दोनों इन दोनों को एक एक साथ उगा सकते हैं।
फिर हो जाएगा हमारा गेहूँ और सरसों। और फ्रेंड्स हम किसको साथ उगा सकते हैं? मूंगफली और सूर्यमुखी। फ्रेंड्स मूंगफली और सूर्यमुखी, तो ये कॉम्बिनेशन आप याद रखना किसको हम साथ में उगा सकते हैं। फ्रेंड्स इससे क्या होती है, इससे हानि होने की संभावना कम हो जाती है, क्योंकि फसल के नष्ट हो जाने पर भी फसल उत्पादन की आशा बनी रहती है। देखिए नेक्स्ट है हमारा अंतरा फसलीकरण। क्या फ्रेंड्स? अंतरा फसलीकरण। तो अंतरा फसलीकरण क्या है फ्रेंड्स? जब दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ ही एक ही खेत में निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाते हैं। पिछले में क्या था, अभी हमने जो देखा ऊपर, उसमें था एक ही खेत में एक ही समय पर उगाया जाता है, लेकिन अंतरा फसलीकरण में क्या है, एक ही साथ एक ही खेत में निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाया जाता है। ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, निर्दिष्ट पैटर्न पे उगाया जाता है। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फसल तथा उनके एकांतर में दूसरी फसल को हम उगाते हैं। देखिए यहाँ पे फिगर ही होगा, देखिए इस तरह से, यह एक लाइन में कोई और सी है, दूसरे में कोई और है, फिर कोई और है, इसी तरह से फ्रेंड्स इसको हम लगाते हैं। मतलब एक लाइन में कोई और फसल है, दूसरे में कोई और है, तो उसमें क्या-क्या होता है, तो फ्रेंड्स उसमें हम इस तरह से किसको उगा सकते हैं, सोयाबीन और मक्का। मतलब एक लाइन में सोयाबीन को लगाइए, एक लाइन में मक्का का पौधा, फिर सोयाबीन का पौधा, फिर मक्के का पौधा, फिर सोयाबीन, फिर मक्का, ऐसे इस तरह से लगाइए। और दूसरा फ्रेंड्स क्या हो सकता है, बाजरा और लोबिया। बाजरा और लोबिया को भी हम इस तरह से ऐसे उगा सकते हैं एक साथ, एक लाइन में बाजरा, एक लाइन में लोबिया, इस तरह से करके इसको हम इसकी फार्मिंग कर सकते हैं। अब देखिए फसल का चुनाव इस प्रकार करते हैं कि उनकी पोषक तत्वों की आवश्यकताएं भिन्न भिन्न हो। ध्यान देना ये लाइन, मतलब यहाँ पे जो है, जैसे हमने मान लीजिए सोयाबीन के साथ मक्का ना लेके कुछ और ले लिया, तो हो सकता है ये मतलब उतना अच्छा प्रोडक्टिविटी ना दे, पर क्यों, देखिए सोयाबीन और मक्का इस यहाँ पे क्या बोल रहा है कि उनकी पोषक तत्वों की आवश्यकताएं भिन्न भिन्न हो, यानी उनकी जो पोषक तत्व है, न्यूट्रिएंट है, उनकी आवश्यकताएं अलग अलग होनी चाहिए, ये आप ध्यान रखना। फ्रेंड्स इस विधि द्वारा क्या होता है, अंतराफसलीकरण क्या द्वारा, इसके द्वारा क्या होता है, पीड़क व रोगों को एक प्रकार की फसल के सभी पौधों में फैलने से रोका जा सकता है। अब मान लीजिए यहाँ पे कोई सा भी, चाहे इस पौधे में या फिर इसमें कोई बीमारी लग गई, तो जब ये पौधा जो रहेगा वो यहाँ तक स्प्रेड होने से इसको यहाँ तक ये इसको रोक देगा, ये यहाँ से यहाँ तक इसको आने ही नहीं देगा। तो ये इसका मतलब एक बेनिफिट बताया जा रहा है कि इससे क्या होता है, पीड़क व रोगों को एक ही प्रकार की फसल के सभी पौधों में फैलने से रोका जा सकता है। अब देखिए फ्रेंड्स, किसी खेती में क्रमवार पूर्व नियोजित कार्यक्रम के अनुसार विभिन्न फसलों के उगानों को हम फसल चक्र कहते हैं। ये डायरेक्टली आपसे इसका डेफिनेशन आ सकता है कि किसी मतलब इसको आप ऐसे ही याद रखना कि किसी खेत में क्रमवार, अब जैसे क्रमवार का क्या मतलब, जैसे वो होता है ना कि जैसे मान लीजिए आप जहाँ ऐसा तो नहीं होता ना, हम क्या करते हैं एक समय हम क्या करते हैं धान लगाते हैं, फिर क्या करते हैं गेहूं लगाते हैं, फिर क्या करते हैं गन्ने लगा देते हैं, फिर से धान लगा देते हैं, फिर कभी सरसों लगा देते हैं। तो उसी को बोल रहा है कि किसी खेत में क्रमवार पूर्व नियोजित कार्यक्रम के अनुसार विभिन्न फसलों के उगानों को हम फसल चक्र बोलते हैं। अब देखिए एक कटाई के बाद कौन सी फसल उगानी चाहिए, यह नमी तथा सिंचाई की उपलब्धता पर निर्भर करता है, तो इसको भी आप याद रख लेना। अब देखिए फ्रेंड्स, फसल सुरक्षा प्रबंधन, यहाँ पे क्या है, खरपतवार कृषि योग्य भूमि में अनावश्यक पौधे, मतलब जब भी हम कोई फसल लगाते हैं तो देखते हैं आप उसके साथ साथ में कुछ मतलब अननेसेसरी प्लांट भी उग जाते हैं, मतलब जिनकी कोई ज़रूरत ही नहीं होती। वो क्या करते हैं फ्रेंड्स, वो जो हमारे मतलब जो अच्छे वाले फसल होते हैं जिनको हम लगाए रहते हैं उनसे वो भोजन के लिए कम्पीट करते हैं। मतलब अगर वो वहाँ पे उगे हैं तो उनको भी तो ज़रूरत होगी, न्यूट्रिएंट की ज़रूरत होगी, पानी की ज़रूरत होगी, तो वो फ्रेंड्स उस उनसे कम्पीट करते हैं। अब देखिए अनावश्यक पौधे जो अननेसेसरी प्लांट होते हैं उसमें क्या क्या आते हैं, एक होता है गोखरू जिसको हम क्या बोलते हैं जैंथियम, एक दूसरा है गाजर घास, इसको क्या बोलते हैं पार्थेनियम, मोथा, मोथा ये तो आपको पता ही होगा, गांव में आपने देखा ही होगा खेतों में, मोथा जो होता है इसका, इसका जो साइंटिफिक नेम है साइरेनस रोटेंडस, क्या है साइरेनस रोटेंडस, तो इसको आप याद रखना। तो फ्रेंड्स ये सब अननेसेसरी प्लांट है। ये क्या करते हैं, खरपतवार भोजन स्थान तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं, मतलब कम्पीट करते हैं जो हमारे मेन फसल होते हैं उनसे। खरपतवार पोषक तत्व भी लेते हैं जिससे फसलों की वृद्धि कम हो जाती है। तो फ्रेंड्स जैसे मान लीजिए आपके घर में मतलब आप दो भाई बहन हैं, तो अगर आप अकेले रहते हैं तो किसी भी चीज़ को आप ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, लेकिन अगर आपके भाई भी हैं आप भी हैं तो आपको मतलब कोई एक चीज़ वो आप दोनों में बराबर बराबर मात्रा में बढ़ जाएगी क्योंकि उनको भी ज़रूरत होगी। तो वही है मतलब जो अननेसेसरी प्लांट जब उगते हैं तो वो भी वहाँ से पोषक तत्व तो लेने लगते हैं, तो इससे फसलों की वृद्धि कम हो जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि इसीलिए अच्छी पैदावार के लिए मतलब शुरुआत में ही उन खरपतवार को निकाल देना चाहिए ताकि वो वहाँ से न्यूट्रिएंट ना ले सके और हमारा जो पौधा उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी हो सके। अब देखिए यहाँ पे कीट पीड़क जो होते हैं ये तीन प्रकार से फसलों पर आक्रमण करते हैं। ये किस तरह से करते हैं, या तो ये मूल यानी रूट जो होता है, सूट होता है, उसका जो लीव्स होता है उसको काट देते हैं। दूसरा क्या हो सकता है कि ये पौधे के विभिन्न भाग से कोशिकीय रस चूस सकते हैं, चूस लेते हैं। तीसरा क्या हो सकता है, ये तने तथा फलों में छिद्र कर देते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार ये फसल को खराब कर देते हैं जिससे फसल उत्पादन कम हो जाता है। पौधों में रोग बैक्टीरिया, कवक, वायरस जैसे रोग कारकों द्वारा होता है। ये मिट्टी, पानी, हवा में उपस्थित रहते हैं, इन माध्यमों द्वारा पौधों में फैलते रहते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पीड़कनाशी रसायन क्या है, पीड़कनाशी रसायन क्या होता है। फ्रेंड्स पीड़कनाशी रसायन यानी शाकनाशी, कीटनाशी, कवकनाशी। मतलब पीड़कनाशी के अंतर्गत क्या क्या आता है, शाकनाशी, कीटनाशी, कवकनाशी। पौधे तथा जानवरों के लिए विषैले हो सकते हैं, पर्यावरण प्रदूषण के कारण बन सकते हैं। यानी जो पीड़कनाशी होते हैं ये पौधों के लिए, जानवरों के लिए विषैले होते हैं। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स निरोधक विधियां जो हैं, यानी जो यांत्रिक विधि द्वारा खरपतवारों को हटाना भी एक विधि होता है। तो देखिए समय समय पर फसल उगाना, उचित क्यारियां तैयार करना, अंतरा फसलीकरण करना, फसल चक्र खरपतवार को नियंत्रित करने में सहायक होती है। पीड़कों पर नियंत्रण पाने के लिए प्रतिरोध क्षमता वाली किस्मों का उपयोग, ग्रीष्मकाल में हल से जुताई कुछ निरोधक विधियां हैं। मतलब यहाँ पे जो है ये सारी निरोधक विधियों के बारे में दिया गया है। इस विधि में खरपतवार तथा पीड़कों को नष्ट करने के लिए गर्मी के मौसम में गहराई तक हल चलाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा अनाज का भंडारण। तो देखिए यहाँ पे अनाज का भंडारण मतलब हम फसल लगा लिए, अब हमारा जो ग्रेन है वो घर पे आ चुका है। अब हमको क्या करना है, उस अनाज का भंडारण करना है, यानी उसका स्टोरेज करना है, उसको स्टोर करना है। तो अनाज को हम कैसे स्टोर कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए कृषि उत्पाद के भंडारण में बहुत हानि हो सकती है। मतलब जब भी हम जो भी हमारा ग्रेन है उसमें बहुत हानि हो सकती है। इस हानि की क्या क्या कारण हो सकते हैं, एक तो हमारा जैविक कारक हो सकता है, जैसे कीट हो सकते हैं, कृंतक हो सकते हैं, कवक लग सकते हैं, उसमें चिंचड़ी हो सकती है तथा जीवाणु हो सकते हैं जो कि उसको हानि उसको पहुंचा सकते हैं, उसको नष्ट कर सकते हैं। अजैविक कारक भंडारण के स्थान पर उपयुक्त नमी व ताप का अभाव है, यानी अजैविक कारक में क्या क्या होता है, उपयुक्त नमी या फिर ताप का अभाव। अगर मान लीजिए आप कहीं पे अपना ग्रेन रखेंगे और वहाँ पे अगर फ्रेंड्स नमी है तो वो क्या हो जाते हैं, वो अंकुरित हो जाते हैं। फिर अगर वो अंकुरित हो जाएंगे फिर तो वो खराब ही हो जाएंगे, यानी वहाँ पे टेम्परेचर का कमी, जहाँ पे उपयुक्त नमी है यानी वहाँ पे टेम्परेचर की कमी है, तो ये तो सिंपल। अब देखिए फ्रेंड्स हमको स्टोरेज के लिए क्या करना चाहिए, नियंत्रित सफाई, और फ्रेंड्स क्या करना चाहिए, सीड को सबसे पहले अच्छी तरह से सुखा लेना चाहिए, पहले सूर्य के प्रकाश में और फिर छाया में सुखा लेना चाहिए। और देखिए फ्रेंड्स फिर फ्यूमिगेशन यानी धूमक का उपयोग करना चाहिए, जैसे कि जिससे कि पीड़क मर जाए, यानी फ्यूमिगेशन क्या है, धूमक क्या है, जो कि पीड़क को मारने का काम करता है, यानी उसमें जो भी कोई भी प्रॉब्लम होगा उसको वो दूर कर देगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी जो भी है खेती ये सब हम कर चुके, हम हमने फसल लगाने से लेके अनाज के स्टोरेज तक की बात की, मतलब हम फसल उगाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले उन्नत किस्म का जो बीज है उसका चुनाव करेंगे, फिर उसका देखभाल करेंगे, वहाँ पे क्या क्या करेंगे हमने सब कुछ पढ़ा। अब हम यहाँ पे देखते हैं पशुपालन।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम पशुपालन करते हैं यहाँ पे। तो पशुपालन के लिए पशुपालन तो हम करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि उसके बारे में हमको क्या नॉलेज है, मतलब हम उसके बारे में क्या जानते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ पशुपालन क्या है, क्या मतलब इसको कैसे करते हैं, यहाँ पे क्या क्या ध्यान देने योग्य बातें हैं। तो देखिए पशु, पशुधन के प्रबंधन को, पशुधन क्या होता है फ्रेंड्स, वही हमारी गाय भैंस ये सब जो होती हैं। तो पशुधन के प्रबंधन को पशुपालन कहते हैं। इसके अंतर्गत बहुत से कार्य होते हैं, जैसे भोजन देना, प्रजनन तथा रोगों पर नियंत्रण करना, ये सब। तो देखिए जनसंख्या वृद्धि तथा रहन सहन के स्तर में वृद्धि के कारण अंडों, दूध तथा मांस की खपत भी बढ़ रही है। उसी के लिए हमको पशुधन की जरूरत भी पड़ रही है। तो आप देखिए फ्रेंड्स, पशु कृषि देखते हैं यहाँ पे। तो पशुपालन के फ्रेंड्स दो उद्देश्य हैं। दो उद्देश्य में क्या क्या है, एक तो हमको क्या चाहिए पशुओं से, दूध चाहिए। दूसरा क्या करते हैं हम उनका कृषि कार्य के लिए उपयोग करते हैं। कृषि कार्य में जैसे हल चला चलाना, सिंचाई, बोझा ढोना, ये सब के लिए हम पशुओं को पालते हैं। तो देखिए भारतीय पशुएं मतलब भारतीय पालतू पशुओं की दो मुख्य स्पीसीज हैं। यहाँ से देखिए ये आपसे पूछेगा कि भारतीय पशुओं की दो मेन स्पीसीज कौन सी हैं, तो आप क्या बताएंगे, गाय, गाय का साइंटिफिक नेम बॉस इंडिकस, और एक है भैंस, भैंस का साइंटिफिक नेम बॉस बुवेलिस। क्या है, बॉस बुवेलिस। तो इसको आप ध्यान रखना। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन लिखा है, दूध देने वाली माताओं को दुधारू पशु कहते हैं। दूध देने वाली मादाओं को दुधारू पशु कहते हैं। दुधारू यानी मिल्च। फ्रेंड्स जो भी मतलब हमको दूध देती हैं, जो भी पशु हैं, जो भी मादाएं, उनको हम क्या बोलते हैं, मिल्च बोलते हैं। मिल्च, मिल्क नहीं, मिल्च। इसको आप ध्यान देना, मिल्च, मिल्च बोलते हैं उसको हम, जो हमको दूध देती हैं, ये मतलब उनको हम क्या बोलते हैं, मिल्च यानी दुधारू पशु बोलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, लंबे समय तक दुग्ध स्रवण काल के लिए, अब ये दुग्ध स्रवण काल क्या होता है, यानी जब भी, जैसे देखिए जब भी हमारा पशु जो होता है, जब भी उसका बेबी होता है, फिर जब तक वो मतलब दोबारा उसकी प्रेगनेंसी नहीं होती है, उसके बीच का जो समय होता है उसको हम दुग्ध स्रवण काल बोलते हैं, यानी जब तक वो दूध देती है। तो देखिए फ्रेंड्स, विदेशी नस्ल आपसे ये पूछा जाएगा, मतलब ऑप्शन देखिए कि कौन सी विदेशी नस्ल है, कौन सी देसी नस्ल है। तो देखिए मैंने कितना अच्छे से हाईलाइट किया कि विदेशी नस्ल क्या है, जैसे कि जर्सी, ब्राउन स्विस। विदेशी नस्ल में क्या क्या है, जर्सी है, ब्राउन स्विस है, और देसी नस्ल में क्या है, रेड सिंधी है, और एक क्या है, साहीवाल है। तो फ्रेंड्स देसी नस्ल में रेड सिंधी साहीवाल है और विदेशी नस्ल में जर्सी, ब्राउन स्विस ये है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो ये है, इनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अधिक होती है।
तो देखिए फ्रेंड्स, जो अब अभी मैंने आपको बताया था हाइब्रिडाइजेशन, तो उसको आप यहाँ अच्छे से समझिए। इन दोनों नस्लों में संकरण कराया जाए तो एक ऐसी संतति प्राप्त होती है जिसमें दोनों अच्छे गुण यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता और लंबा दुग्ध श्रवण काल होगा। अब देखिए आप, जैसे यहाँ पे हमने पढ़ा विदेशी नस्ल, विदेशी नस्लों में जो जर्सी और ब्राउन स्विस हैं, इनका फ्रेंड्स लंबा दुग्ध श्रवण काल होता है, यानी खूब ये खूब ज़्यादा दूध देने वाली गायें हैं। और जो रेड सिंधी और साहीवाल हैं, इनका रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छा है, मतलब ये डिजीज रेजिस्टेंस है। तो देखिए अगर जर्सी ब्राउन या जर्सी या ब्राउन स्विस का और रेड सिंधी या साहीवाल का अगर मेटिंग करा दिया जाए, इनका हाइब्रिडाइजेशन करवा दिया जाए, तो जो इनका मतलब जो भी यहाँ पे बच्चा होगा वो क्या होगा, इन दोनों के लक्षण इसमें होंगे, यानी वो रोग प्रतिरोधक क्षमता भी उसके अंदर अच्छी होगी और उसका लंबा दुग्ध श्रवण काल भी होगा। तो वही ये यहाँ पे बोल रहा है, हाइब्रिडाइजेशन की बात ही कर रहा है यहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध देने वाले पशु जिनको हम क्या बोलते हैं, डेयरी पशु के आहार की आवश्यकता दो प्रकार की होती है। यानी जो भी हमारे दूध देने वाले पशु होते हैं उनको दो प्रकार के आहार की आवश्यकता होती है। उसमें से एक क्या है, एक प्रकार की आहार जो उनके स्वास्थ्य को अच्छा बनाए, यानी फ्रेंड्स वो दूध तभी देगी अगर वो खुद अच्छी रहेगी, खुद स्वस्थ रहेगी, तो उनको एक ऐसे आहार की आवश्यकता है जो उनके स्वास्थ्य को अच्छा बनाए। दूसरा वह है जो उनके दूध उत्पादन को बढ़ाए। तो यहाँ पे दो प्रकार के आहार दिए जाने की जरूरत है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी आवश्यकता दुग्ध प्रवण काल के समय में होती है। तो देखिए पशु आहार के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं, तो पशु आहार के अंतर्गत सबसे पहले आता है फ्रेंड्स मोटा चारा, जिसको हम क्या बोलते हैं, रुचांश। मोटा चारा, ये पता नहीं हिंदी में क्या ही लिखा रहता है, मोटा चारा, आप बस इतना याद रखिए, जो कि प्रायः मुख्यतः क्या होते हैं, रेशे होते हैं। और यहाँ पे सेकेंड क्या है, सांद्र, जिसमें रेशे कम होते हैं और प्रोटीन एवं अन्य पोषक तत्व अधिक होते हैं। तो फ्रेंड्स इसको आप याद रखना, मोटे चारे में क्या होता है, मुख्यतः रेशे होते हैं, और जो सांद्र होता है इसमें रेशे कम होते हैं, प्रोटीन और अन्य पोषक तत्व अधिक होते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा गाय जो है, गाय भैंस ये सब हम पाल चुके हैं, और अब हम चलते हैं यहाँ पे मुर्गी पालने की तरफ। अब देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे क्या पढ़े हैं, पशुपालन। तो पशुपालन में सबसे पहले हमने गाय और भैंस के बारे में देखा। अब यहाँ पे देखते हैं हम कुक्कुट पालन यानी मुर्गी पालन के बारे में। तो देखिए अंडे व कुक्कुट मांस के उत्पादन को बढ़ाने के लिए मुर्गी पालन किया जाता है। यहाँ पे इसका एम पूछता है कि मतलब मुर्गी पालन का क्या एम है, अंडे व कुक्कुट मांस के लिए इसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए हम मुर्गी पालन करते हैं। देखिए अंडों के लिए मतलब एग्स के लिए हम अंडे देने वाली यानी लेयर मुर्गी पालन करते हैं। और मांस के लिए किसका पालन करते हैं हम? ब्रॉयलर का। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। यहाँ पे पूछते हैं अंडों के लिए तो फ्रेंड्स लेयर मुर्गी पालन, मांस के लिए ब्रॉयलर को पाया जा, पाला जाता है। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, नई किस्म बनाने के लिए देसी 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 में क्या है? एसिल है। और विदेशी विदेशी में क्या है? लेग हॉर्न। तो फ्रेंड्स इस तरह के नस्लों का उपयोग किया जाता है, मतलब इन, इस तरह के नस्लों का संकरण किया जाता है। मतलब देसी क्या है? एसिल है और विदेशी क्या है? लेग हॉर्न। इन दोनों का संकरण करवा सकते हैं। फिर जब इनका संकरण कराएंगे क्या होगा? चूजे जो निकलेंगे वहां से, चूजों की संख्या तथा गुणवत्ता जो होगी वो अच्छी होगी। छोटे कद के ब्रॉयलर माता पिता द्वारा चूजों के व्यावसायिक उत्पादन हेतु किया जाता है इनका संकरण। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे इनमें क्या होगी फ्रेंड्स? गर्मी अनुकूलन क्षमता यानी उच्च तापमान को सहने की क्षमता होगी। देखभाल में कम खर्च की आवश्यकता होगी। अंडे देने वाले तथा ऐसी क्षमता वाले पक्षी जो कृषि के उपोत्पाद यानी एग्रीकल्चरल बाई प्रोडक्ट से प्राप्त सस्ते रेशेदार आहार का उपयोग कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अंडों तथा ब्रॉयलर का उत्पादन, तो ब्रॉयलर चूजों को अच्छी वृद्धि दर तथा अच्छी आहार नाल दक्षता के लिए विटामिन से प्रचुर आहार मिलते हैं और उनकी मृत्यु दर कम करने और उनके पंख तथा मांस की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए सावधानी बरती जाती है। ये तो फ्रेंड्स सब ऐसे ही पढ़ने वाली है, तो यहाँ पे कुछ भी ऐसा कुछ है नहीं जो कि बहुत समझाने की ज़रूरत हो, तो इसको आप आसानी से पढ़ सकते हैं। देखिए ब्रॉयलर के रूप में उत्पादित किया जाता है तथा मांस प्रयोजन के लिए इसका विपणन किया जाता है। विपणन क्या होता है? बाजार में बेचा जाता है इसको। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पे प्रबंधन प्रणालियां बहुत आवश्यक होती हैं। इनके अंतर्गत इनके आवास में उचित ताप तथा स्वच्छता का निर्धारण करके कुक्कुट आहार की गुणवत्ता को बनाए रखा जाता है। इनके साथ साथ रोगों तथा पीड़कों पर नियंत्रित तथा उनसे बचाव करना भी यहाँ पे जरूरी होता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ब्रॉयलर की आवास, पोषण तथा पर्यावरणीय आवश्यकताएं अंडे देने वाले कुक्कुटों से भिन्न होती हैं। ब्रॉयलर क्या है? जिसका उपयोग हम मांस के लिए करते हैं, और लेयर क्या है? जिसका उपयोग हम अंडे के लिए करते हैं। तो फ्रेंड्स बॉलर ब्रॉयलर जो है उसका आवास जो है यानी वो जहाँ पे रह रहा है और उसका पोषण जो है, न्यूट्रिशन जो है, वो सब अंडे देने वाले से यानी लेयर से क्या है? भिन्न है। भिन्न कैसे है? ब्रॉयलर के आहार में प्रोटीन तथा वसा प्रचुर मात्रा में होता है। कुक्कुट आहार में विटामिन ए तथा विटामिन के की मात्रा भी अधिक रखी जाती है। तो ये आप याद रखना।
अब देखिए फ्रेंड्स, मुर्गी को यानी जो भी हम, जो भी मुर्गियां हैं जो कि संक्रामक रोग अगर किसी को हो गया तो उसके लिए क्या करना चाहिए, टीका लगवाना चाहिए उनको, तो ये आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम चलते हैं मछली पालन की तरफ। अब यहाँ पे मछली पालते हैं क्योंकि अब हम यहाँ पे मुर्गी पाल चुके हैं और फिर हम वहाँ से ऊब चुके हैं और हम चलते हैं मछली पालने की तरफ। तो देखिए फ्रेंड्स, मछली पालन में, सॉरी यहाँ से देखिए, मछली पालन में क्या होता है, हमारे भोजन में मछली किसका एक समृद्ध स्रोत है, यानी मछली से सबसे ज़्यादा क्या मिलता है, प्रोटीन। तो प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। मछली उत्पादन में पंखयुक्त मछलियाँ होती हैं, कवचीय मछलियाँ होती हैं जैसे कि प्राण या फिर मोलस्क, ये सब इसमें आती हैं। तो देखिए मछली पकड़ने की दो विधि होती है, एक होता है हमारा प्राकृतिक स्रोत जिसे हम क्या बोलते हैं, मछली पकड़ना, और फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा दूसरा स्रोत क्या होता है, मछली पालन या मछली संवर्धन। एक तो हम क्या कर सकते हैं, कहीं पे मछली है वहां पे जाके जाल लगाएंगे या कुछ भी कटिया वगैरह लगाएंगे, वहां से उसको पकड़ लाएंगे। दूसरा क्या हो सकता है फ्रेंड्स, हम खुद ही मछली पाल लें। तो मछली पकड़ने के मतलब मछली प्राप्त करने की दो विधि है, एक तो हम कहीं से पकड़ लें या, या तो हम खुद पाल लें मछली को। तो देखिए फ्रेंड्स, मछलियों के जल स्रोत जो हैं, मतलब मछलियां जहाँ पे रहती हैं जिस जल में, एक तो वो समुद्री जल हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, ताज़ा जल या फिर अलवणीय जल, यानी जिसमें जो खारा ना हो, जिसमें नमक की कोई भी मात्रा ना हो। तो देखिए फ्रेंड्स, मछली पालन में यहाँ पे हम दो टाइप देखते हैं। एक तो हम करते हैं यहाँ पे समुद्री मत्स्य की यानी समुद्री मछली पालन। तो देखिए भारत का समुद्री मछली संसाधन क्षेत्र जो है वो पचहत्तर सौ किलोमीटर समुद्री तट तथा इसके अतिरिक्त समुद्र की गहराई तक है, तो इसको आप याद रखना। अब देखिए समुद्री मछलियों में कौन कौन आती हैं, समुद्री मछलियाँ कौन कौन सी हैं, pomfret, mackerel, tuna, sardine and Bombay duck. तो इसको आप एग्जाम्पल को खूब अच्छे से याद रखना क्योंकि वहां पे पूछा जा सकता है कि कौन सी वहां पे कौन सी समुद्री मछलियां हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, समुद्री मछली पकड़ने के लिए विभिन्न प्रकार के जालों का उपयोग किया जाता है, जिसमें से क्या हमारा मछली पकड़ने वाली नावों से किया जाता है, सैटेलाइट तथा प्रतिध्वनि गंभीरता मापी से खुले समुद्र में मछलियों के बड़े समूह का पता लगाया जाता है तथा इन सूचनाओं का उपयोग कर मछली का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है। तो आप फ्रेंड्स इसको बार बार पढ़ना ताकि ये जो लाइन टू लाइन है ये सब आपको याद हो जाए और आप इजीली आंसर को कर सकें एग्जाम में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ आर्थिक महत्व वाली समुद्री मछलियों का समुद्री जल में संवर्धन भी किया जाता है।
इनका क्या है? आर्थिक महत्व। तो देखिए इनमें सबसे प्रमुख जो होती हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, पंख युक्त पंख युक्त मछलियाँ। तो पंखे मतलब पंख वाली मछलियाँ कौन कौन सी है? मुलेट है, भेटकी है, पर्ल स्पॉट है। तो फ्रेंड्स ये आप याद रखना। और देखिए कवचीय मछलियाँ होती हैं जो जैसे कि झींगा, जिसको हम क्या बोलते हैं और प्रॉन बोलते हैं, और इसमें मच्छल है, ऑयस्टर है, साथ ही समुद्री खरपतवार भी है। देखिए फ्रेंड्स ये एक लाइन याद रखना, ऑयस्टर जो है इसका संवर्धन मोती को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। अब देखिए भविष्य में समुद्री मछलियों का भंडार यानी स्टॉक कम होने की अवस्था में इन मछलियों की पूर्ति संवर्धन के द्वारा हो सकती है। इस प्रणाली को समुद्री संवर्धन यानी मेरीकल्चर कहते हैं। अब ये समुद्री संवर्धन क्या होता है, क्योंकि वो समुद्री मछलियां हैं तो उनके संवर्धन को हम मेरीकल्चर बोलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स अंतःस्थलीय मत्स्य की यानी ताज़ा जल के स्रोत नाले, तालाब, पोखर, नदियां ये सब हैं। खारे जल के संसाधन जहाँ समुद्री जल तथा ताज़ा जल मिश्रित होते हैं उसे हम क्या, जैसे कि नदी मुख या एस्चुरी तथा लैगून भी महत्वपूर्ण मत्स्य भंडारण है, तो इसको आप याद रखना। अब देखिए मछली संवर्धन कभी-कभी धान की फसल के साथ भी किया जाता है। अधिक मछली संवर्धन मिश्रित मछली संवर्धन तंत्र से किया जाता है। इस प्रक्रिया में देसी तथा आयातित मछलियां होती हैं, मतलब इनमें इनका प्रयोग किया जाता है। अब देखिए यहाँ से इम्पोर्टेंट लाइन, जो मिश्रित सिस्टम है मछलियों को पालने को, उसमें क्या होता है फ्रेंड्स, एक ही तालाब में पांच या छह मछलियों की स्पीसीज का प्रयोग किया जाता है। इनमें ऐसी मछलियों को चुना जाता है जिनमें आहार के लिए प्रतिस्पर्धा ना हो। अगर मान लीजिए आप मतलब कोई ऐसा तालाब है जहाँ पे एक ही तरह की मछलियों को डाल देंगे जिनको, और वहाँ पे खाने के लिए मात्र मान लीजिए आप एक या दो केचुआ रख दीजिए, तो फ्रेंड्स वो लोग क्या करेंगे, आपस में फाइट कर लेंगी उस केचुए के लिए, यानी उसको खाने के लिए, अपने न्यूट्रिशन के लिए उस पर फाइट कर लेंगी। लेकिन अगर मान लीजिए आप एक ही तालाब में अलग-अलग मछलियों को डाले हैं जिनका मतलब न्यूट्रिशन का सोर्स जो है अलग-अलग होना चाहिए, तो वहाँ पे इस तरह से कंपटीशन नहीं होगा, क्योंकि अब तो उन लोगों का अलग-अलग हो गया सारा सिस्टम। तो तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब मतलब ऐसा तालाब है जिसमें पाँच छः मछलियाँ हैं, यहाँ पे क्या बोला है कि उनके बीच में प्रति प्रतिस्पर्धा ना हो, उनका आहार जो है भिन्न भिन्न होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स ये मतलब किस तरह से होना चाहिए। मान लीजिए अब एक तालाब है, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आप आइए यहाँ पे फिश प्रोडक्शन यानी मछली उत्पादन में। तो यहाँ पे हमने पढ़ा मतलब समुद्री मत्स्य पालन, और यहाँ पे हम पढ़े हैं इनलैंड फिशरी यानी अंतःस्थलीय मछली पालन। तो देखिए ये मान लीजिए एक पॉन्ड है, क्या है, पॉन्ड है यहाँ पे। इस पॉन्ड में क्या होगा फ्रेंड्स, एक तो ये बॉटम वाला सरफेस होता है, बॉटम मतलब नीचे वाला भाग होता है, एक मिडिल रीजन होता है, एक होता है सरफेस यानी ये जो छिछला सा भाग होता है सैलो, तो यानी ये सरफेस हो गया।
ये हो गया सरफेस, ये मिडिल, ये बॉटम। तो देखिए बॉटम पे कौन कौन सी मछली पाई जाती है? मृगल पाई जाती है और कॉमन कार्प पाई जाती है। फ्रेंड्स मिडिल एरिया में कौन रहती है? रोहू रहती है। सरफेस पे कौन रहती है? कैटला रहती है। तो इस तरह से ये पाई जाती हैं अलग अलग जोन में। तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स, आपसे पूछेगा कि सरफेस फीडर कौन है? कटला। मिडिल फीडर कौन है? रोहू। बॉटम फीडर कौन है? मृगल या कॉमन कार्प। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जैसे तालाब है तो वहाँ पे ऐसा नहीं है कि केवल जानवर ही होंगे, वहाँ पे कुछ सी वीड्स भी हो सकते हैं, खरपतवार, छोटे छोटे पौधे, ये सब हो सकती हैं। तो ऐसी मछलियाँ जो कि ये इन घासों पे डिपेंड होती हैं, इन सब का सेवन करती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? ग्रास कार्प यानी घास असली मछली। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, तो देखिए अभी हमने यही पढ़ा, रोहू मछली तालाब के मध्य क्षेत्र में रहती है, कटला मछली की सतह पर सतह से अपना भोजन लेती है, मृगल कामन का कार्प जो है तालाब की तली से भोजन लेती हैं और ग्रास कार्प जो है ये खरपतवार को खाती हैं। तो फ्रेंड्स इसको आप याद रखना। और अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मिश्रित मछली संवर्धन में एक समस्या यह है कि कई मछलियां केवल वर्षा ऋतु में ही जनन करती हैं। यहाँ तक कि यदि मत्स्य डिंब देसी नस्ल से लिए जाएं तो अन्य स्पीशीज के डिंभों के साथ मिल सकते हैं। मछली संवर्धन के लिए अच्छी गुणवत्ता वाले डिंभों का उपलब्ध न होना एक गंभीर समस्या है। अब यहाँ पे आप बस इतना याद रखना, अगर आपसे पूछ लें मछली संवर्धन में सबसे गंभीर समस्या क्या है, आप बोलना कि अच्छा गुणवत्ता वाले डिंभों का उपयुक्त ना होना, बस इतना ही आप याद रखना। तो आप देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो लास्ट टॉपिक है यहाँ पे मधुमक्खी पालन। क्या है हमारा? मधुमक्खी पालन। तो देखिए फ्रेंड्स, मधुमक्खी पालन में पूंजी निवेश कम होता है, इसलिए किसान इसे धनार्जन का मतलब धन अर्जन करने का वो अच्छा साधन मानते हैं। शहद के अतिरिक्त मधुमक्खी के छत्ते मोम के भी बहुत अच्छे स्रोत होते हैं। तो हो सकता है अब तक आपको ये पता रहा हो कि मधुमक्खी से हमको शहद मिलते हैं, लेकिन आप ये याद रखना कि शहद के बजाय यहाँ से मोम भी मिलते हैं और मोम का उपयोग कहाँ किया जाता है? औषधि तैयार करने में। तो फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना। अब देखिए यहाँ पे जो आपको याद करना है ये व्यावसायिक स्तर पर मधुमक्खी पालन के लिए देसी किस्म की मक्खी। तो आपसे यहाँ पे या तो देसी किस्म की मक्खी के नाम से पूछा जा सकता है या पूछेगा कि सामान्य भारतीय मच्छी मक्खी जो है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है। तो सामान्य भारतीय मक्खी जो है उसका नाम क्या है? एपिस सेरेना इंडिका। क्या है? एपिस सेरेना इंडिका। तो फ्रेंड्स आपको मैंने एक चीज़ बताया था नॉमेनक्लेचर में, जब मैंने लिविंग इन डाइवर्सिटी बताया था, तो देखिए वहाँ पे मैंने बताया था जब भी हम किसी भी एनिमल का नाम या फिर किसी भी प्लांट का नाम लिखते हैं उसका साइंटिफिक नेम, तो उसको जब हम प्रिंटिंग करते हैं वहाँ पे वो इटालियन लेटर में यानी तिरछे में लिखा जाता है। तो देखिए एपिस डोरसेटा, एपिस फ्लोरी, इस तरह से ये मतलब क्या है, इटालियन में लिखा भी गया है। और जब हम हैंड से लिखते हैं, मतलब ऐसे हम लिखेंगे एपिस इंडिका, तो फ्रेंड्स क्या होगा, इसको हम इस तरह से अंडरलाइन कर देंगे। तो ये हो सकता है ये आपको याद होगा, अगर नहीं याद है ना तो याद करिए, क्योंकि बिना याद करे कुछ भी नहीं होने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, एपिस सेरेना इंडिका क्या है, सामान्य भारतीय मक्खी है। एपिस डोरसेटा क्या है, ये एक सैल मक्खी है, यानी सैल मीन्स क्या होता है, चट्टान होता है, तो ये एक सैल मक्खी है। एपिस फ्लोरी क्या है, ये लिटिल मक्खी है। इटली मक्खी कौन सी है, एपिस मेलीफेरा। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इटली मक्खी कौन सी है, तो आप बताएंगे एपिस मेलीफेरा। यहाँ पे देखिए इसको लिटिल, इसको इटालियन करना था, इसको सीधा, लेकिन यहाँ पे ये उल्टा कर दिए, कोई नहीं। तो आप देखिए फ्रेंड्स, इटली मक्खी जो होती है, जिसका भी हम क्या देखें, एपिस मेलीफेरा जो होती है, यानी इटली मक्खी जो होती है, ये फ्रेंड्स मधु एकत्र करने की क्षमता इसमें बहुत अधिक होती है। वे डंक भी कम मारती हैं, वे निर्धारित छत्ते में काफ़ी समय तक रहती भी हैं और प्रजनन तीव्रता से करती हैं। तो फ्रेंड्स ये सब इटली मक्खी का जो है ये, ये एक प्रकार से हम कह सकते हैं इसका बेनिफिट है, मतलब ये सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। तो व्यावसायिक मधु, मधु उत्पादन के लिए मधुवाटिका और मधुमक्खी फार्म बनाए गए हैं, मतलब जैसे हम मुर्गी फार्म बनाते हैं उसी तरह से मधुमक्खी फार्म भी बनता हमारा। तो देखिए मधु की कीमत जो है और उसकी गुणवत्ता मधुमक्खियों के चरागाह अर्थात उनको मधु एकत्र करने के लिए उपलब्ध फूलों पर निर्भर करती है। और फ्रेंड्स चरागाह की पर्याप्त उपलब्धता के अतिरिक्त फूलों की किस्में मधु के स्वाद को निर्धारित करती है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, यहाँ पे हम, यहाँ पे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन के तरफ। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे ये जो समरी दिया रहता है इसको भी पढ़ना जरूरी होता है, तो इसको भी आप पढ़ लिया करिए, क्योंकि मैं पीडीएफ तो शेयर कर ही देती हूँ और मैं सब हर एक पीडीएफ में एनसीईआरटी का लाइन लगा देती हूँ सारा इस तरह से। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप यहाँ पे देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन है, देखिए इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, यही हम पढ़ रहे थे ना। तो चलिए इसका क्वेश्चन सबसे पहले देखिए, which one is an oil yielding plant. क्या है ऑयल यील्डिंग प्लांट, यानी ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि हमको जिससे ऑयल मिलता है, तो वो हो जाएगा फ्रेंड्स हमने क्या पढ़ा था, लेंसिल, सनफ्लावर, कलीफ्लावर, हिबिस्कस। तो क्या पढ़ा था हमने, सूर्यमुखी का तेल। और हमने क्या क्या पढ़ा था, अरहर का तेल, सरसों का तेल, और क्या क्या जो भी पढ़े होंगे आप सारा कुछ बता देना कमेंट करके। देखिए फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना भूल जाते हैं, मैं हमेशा बोलती हूँ फीडबैक जरूर दिया करिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या दिया, ये तो हो गया हमारा which one is an not source of carbohydrate, मतलब इसमें से कौन सा है जो कि कार्बोहाइड्रेट का सोर्स नहीं है, यहाँ पे उसका स्रोत नहीं है। राइस, मिलेट, सोरघम, ग्राम, ये लो। हमने क्या पढ़ा था, जितनी भी दालें होती हैं वो किसका स्रोत होती हैं फ्रेंड्स, वो होती हैं प्रोटीन का सोर्स। क्या होती हैं वो, प्रोटीन का सोर्स होती हैं।
तो यहाँ पे पूछा not a source of carbohydrate, तो हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ग्राम। तो देखिए क्वेश्चन जो है यहाँ पे हिंदी में भी दिया हुआ है, तो हिंदी वाले जो भी आप हैं आप टेंशन मत लेना, यहाँ पे हिंदी में भी क्वेश्चन रखा गया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक क्वेश्चन है, find out the wrong statement from the following. यहाँ पे हमको रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट बताइए, white revolution is meant for increase in milk production. Friends जो श्वेत क्रांति है वो मिल्क प्रोडक्शन से संबंधित है, तो ये सही है। शायद मैंने ये एनसीईआरटी के फर्स्ट पेज पे ही लिखा हुआ है, लेकिन मैंने शायद उसको हाईलाइट करना भूल गया या फिर बताना भूल गई, तो उसको आप पढ़ लेना वहाँ से। देखिए ब्लू रिवोल्यूशन जो है meant for increase in fish production, यानी जो नीली क्रांति है वो फिश प्रोडक्शन से संबंधित है, ये भी सही है। Increasing food production without compromising with environmental quality is called sustainable agriculture. तो फ्रेंड्स जरूरी नहीं है हमको सब कुछ टॉपिक में ही बुक में ही मिल जाए, हमको बहुत कुछ क्वेश्चन के माध्यम से भी सीखने को मिलता है और भी जगहों से हमको सीखने को मिलता है। तो देखिए यहाँ पे ये तीनों सही है, यहाँ पे कुछ भी रॉन्ग नहीं हो है, तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर है वो हो जाएगा friends none of the above. तो चलिए देखिए यहाँ पे देखिए हिंदी में भी क्वेश्चन है, इसको आप पढ़ लेना। देखिए नेक्स्ट है हमारा to solve the food problem of the country which among the following is necessary, यानी हमारे देश में फूड की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, चलिए हिंदी में ही पढ़ाती हूँ आप लोगों को मैं। देखिए देश की खाद्य समस्या के समाधान के लिए निम्नलिखित क्या आवश्यक है? खाद्य के उत्पादन तथा भंडारण में वृद्धि करना, खाद्यान्न तक लोगों की आसान पहुंच, लोगों के पास अनाज खरीदने के लिए पैसे होने चाहिए। तो फ्रेंड्स खाद्य समस्या के समाधान के लिए ये तीनों ही जरूरी हैं, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। देखिए यहाँ पे फाइंड आउट द, कितने बड़े क्वेश्चन है, ठीक है, find out the correct statement, क्या बताना है यहाँ पे हमको करेक्ट स्टेटमेंट। तो देखिए फ्रेंड्स ये एकदम क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछने लायक एकदम मस्त क्वेश्चन है, ये आपसे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा भी जा सकता है, क्योंकि एनसीईआरटी हमको पढ़नी है, एनसीईआरटी की एक एक लाइन उठ के आएगी वहाँ पे। तो, तो देखिए यहाँ पे hybridization means crossing between genetically dissimilar plant, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट, तो ये तो हाइब्रिडाइजेशन है, ये तो सही है। Cross between two variety is called inter specific hybridization. देखिए टू वेराइटी और यहाँ क्या दिया है इंटर स्पेसिफिक, तो ये तो रॉन्ग हो गया। यहाँ देखिए cross between plant of two species is called inter varietal, यहाँ पे स्पीसीज है तो यहाँ पे वेराइटल नहीं होगा, इस इंटर स्पेसिफिक होगा। तो फ्रेंड्स ये भी क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमारा जो सेकंड फोर्थ है ये तो गलत है, सेकंड फोर्थ क्या है गलत है, फर्स्ट एंड थर्ड सही है, तो ये हो जाएगा हमारा A option first and third. देखिए ये हिंदी वाला हो गया।
देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा weeds affect the crop by, मतलब क्रॉप प्लांट बाय, जो वीड्स होते हैं, जो खरपतवार होते हैं, वो पौधों को किस तरह से अफेक्ट करते हैं। तो देखिए killing of plant in field before they grow, मतलब जो हमारा मेन प्लांट है वो ग्रो ही ना कर पाए उसके लिए वो उसको मार देते हैं। Dominating the plant to grow, plant को ग्रो होने से उसको डोमिनेट कर देते हैं। Competing for various resource of crop causing low availability of nutrition. तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा एकदम अच्छे अच्छा अप्रोप्रिएट जो आंसर होगा वो होगा हमारा सी नंबर का, यानी वो कम्पीट करते हैं वेरियस भोजन के लिए, क्योंकि वो उसको किलिंग ऑफ प्लांट थोड़े ना करते हैं, पौधों को मारते नहीं हैं, वो वहाँ पे उससे भोजन के लिए कम्पीट करते हैं, न्यूट्रिएंट के लिए कम्पीट करते हैं, वाटर के लिए कम्पीट करते हैं। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा, सॉरी यहाँ से है, which one of the following species of honey bee is an in Italian species. तो बताइए, तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप बताइए यहाँ पे कौन सा जो है हमारा इटालियन स्पीसीज है। तो फ्रेंड्स अभी अभी हमने इसको पढ़ा था एपिस मेलिफेरा, क्या है हमारा एपिस मेलिफेरा जो है ये यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा इटालियन स्पीसीज। देखिए फ्रेंड्स ये भी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा find out correct statement about manure, हमको यहाँ पे खाद के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा manure contain large amount of organic matter and small quantity of nutrient, तो ये तो हमने पढ़ा तो ये सही है। It increase the water holding capacity of sandy soil, ये भी सही है। It help in draining out the excess water from clay soil. एक सेकेंड फ्रेंड्स, इसका हिंदी क्या है? खाद्य में बड़ी मात्रा में कार्बनिक पदार्थ तथा कम मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। यह रेतीली मिट्टी की जल धारण क्षमता को बढ़ाता है। यह चिकनी मिट्टी से अतिरिक्त पानी को बाहर निकालने में मदद करता है। इसका उपयोग पर्यावरण को प्रदूषित करता है क्योंकि यह पशुओं के मलमूत्र से बना है। तो फ्रेंड्स हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है ये तो सरासर गलत है क्योंकि ये नहीं हो सकता है, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे नहीं हो सकता है। फ्रेंड्स यहाँ पे, यहाँ पे हमारा थर्ड भी सही है, सेकंड भी सही है और ये फर्स्ट वाले में थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है। तो फ्रेंड्स मैं इसको जो है नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगी, इसके अभी इसको आप छोड़ दीजिए। Large quantity of organic matter and small quantities of nutrients, ये तो हमारा सही लग रहा है, लेकिन तीन ऑप्शन कैसे सही हो सकता है, यहाँ पे तो दो ही दिया है। तो फ्रेंड्स इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगी, इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, या तो आप ऊपर से जाके वहाँ से मिला सकते हैं।
इसको मैं जब टेलीग्राम पे पीडीएफ शेयर करूंगी तो वहाँ पे इसका मैं आंसर बता दूंगी कौन सा सही रहेगा, मतलब तीनों सही है या केवल दो ही सही उसमें से। देखिए friends, cattle husbandry is done for the following purpose. जो कैटल हस्बेंड्री है, जो जो पशुपालन है वो किसके लिए किया जाता है? तो देखिए friends, milk production, agricultural work, meat production, egg production. तो आप बताइए इसमें से कैटल हस्बेंड्री, तो फ्रेंड्स कैटल हस्बेंड्री जो है मिल्क प्रोडक्शन, एग्रीकल्चर, मीट इसके लिए किया जाता है, एक के लिए नहीं किया जाता है, एक के लिए नहीं किया जाता है, एक के लिए पोल्ट्री किया जाता है। तो ये आप ध्यान रखना, यहाँ पे एक वाला नहीं आएगा, फोर्थ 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 ये कट जाएगा, हमारा बचा वन टू थ्री यही सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, पशुपालन निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए किया जाता है, आ, ये तो हो गया। नेक्स्ट हमारा which of the following are Indian cattle, Indian cattle कौन सा है? तो देखिए हमने क्या क्या पढ़ा था, बॉस इंडिकस क्या था हमारा, गाय थी, काऊ थी, और बॉस बुवेलिस क्या थी, हमारी भैंस थी। तो वन एंड थर्ड हो जाएगा यहाँ पे हमारा। तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो इसको आप टेलीग्राम से जो है पीडीएफ लेके इसको आप लगा सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, एनसीईआरटी के लाइन को रिपीट कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, जो भी मन में आए सब कर सकते हैं। तो आप फ्रेंड्स इसको सॉल्व करिएगा, बाकी का हम देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं देखिए, तो ये सब आप करिएगा। यहाँ पे मैं लास्ट में एक मैचिंग वाला भी रखती हूँ ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। यहाँ पे देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स भी है, आप सोचेंगे फिलिंग द ब्लैंक्स क्यों है, हमारे तो ये एग्जाम में आने नहीं है। फ्रेंड्स आएंगे नहीं ये तो ठीक है, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, आपको मतलब एनसीईआरटी की लाइन याद हो जाएगी, इसलिए मैं यहाँ पे हर एक वीडियो के लास्ट में रखती हूँ। तो आप फ्रेंड्स इसको रिवाइज करिएगा अच्छे से। एक बार मैं मन्योर वाला देख लेती हूँ, इसे तो बहुत मुश्किल है यहाँ पे देख पाना, एक सेकेंड। मैन्योर फ्रेंड्स यहाँ पे खाद में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है तो ठीक है। मिट्टी की अल्प मात्रा में, मिट्टी को अल्प मात्रा में पोषक प्रदान करते हैं। ओके फ्रेंड्स इसको हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर लेंगे, डोंट वरी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive, और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में देना मत भूलिएगा। एनसीईआरटी को रिवाइज करते रहिए, यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं आएगा। और आप लोग बार बार पूछते हैं क्या इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी भी करनी है, तो फ्रेंड्स नहीं करनी है। वहाँ पे इन्वायरमेंट से रिलेटेड एकदम पीछे कुछ है, मतलब बायोडाइवर्सिटी, इकोसिस्टम ऐसा कुछ रिलेटेड, तो मैं उसको यहाँ पे करवा दूँगी और वहाँ से हमको नहीं करना है। तो इसको आप क्लियर रखिए। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो friends all the best, be happy, be positive.